अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope आप खैरियत से होंगे। तो जैसा कि पता है आपको, हमारी ऑनगोइंग क्लासेस हो रही है डेली। तो आज का जो टॉपिक है ये आपका यूनिट फोर से ही है, safe health and safety practices के यूनिट से। इसमें जो है हम आज दो क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। First question is describe the precautions to be taken while travelling to and from workplace. क्या क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए एक पर्सन को जो किसी भी जगह काम करता हो, आ, किसी workplace में काम करता हो, चाहे आप Retail स्टोर में काम करते हो, क्या क्या प्रिकॉशंस आपको लेनी चाहिए जब आप वर्क सुबह काम के लिए निकलते हैं और शाम को काम से वापस लौटते हैं। तो क्या क्या प्रिकॉशंस का आपको ध्यान, क्या क्या सेफ्टी प्रैक्टिसेस आपको अडॉप्ट करनी चाहिए जब भी आप काम के लिए जाए और काम से वापस लौटे। देखिए, फर्स्ट प्रिकॉशन इज़ जब भी आप काम के लिए निकले आपको चाहिए कि अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं अपनी गाड़ी से तो आप जो है अपना सीट बेल्ट लगा के रखें जब भी आप ड्राइविंग कर रहे हैं, ताकि आप किसी भी इंजरी से बच सके या किसी भी कोई जर्क होता है, हार्ड जर्क्स होते हैं, उनसे आप बच सके। दूसरी चीज़ जो है, दूसरे प्रिकॉशन जो आपको लेनी चाहिए, आपको मोबाइल फ़ोन का यूज़ नहीं करना चाहिए जब भी आप ड्राइविंग करते हो, क्योंकि मोबाइल फ़ोन यूज़ ना करने से आप रिस्क से बच सकते हैं, एक्सीडेंट से बच सकते हैं। थर्ड इज़ कि जब भी आप जो गाड़ी चला रहे हैं उसको आप नॉर्मल स्पीड में ही चलाएँ ताकि आप जो है किसी एक्सीडेंट से बच सके, इंजरीज से बच सके। तो इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है। और फोर्थ पार्ट इज़ अगर आप अब पब्लिक ट्रांसपोर्ट में चल रहे हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ कर रहे हैं, तो आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि आप देखिए, फर्स्ट इज़ कि आप प्रॉपरली स्टैंडिंग पोजीशन में होने चाहिए, या जो भी सिटिंग अरेंजमेंट्स है उन आप जहाँ पे बैठे प्रॉपर पोजीशन में बैठे, ऑकवर्ड पोजीशन में ना बैठे ताकि आपको जो है इंजरी ना हो। हाँ, और इसके अलावा जो भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट के थ्रू हम ट्रैवल करते हैं उसमें काफ़ी अटेंशन और कॉशसनेस की ज़रूरत होती है कि आपको जो है कोई इंजरी ना हो, इसलिए आपको कॉशियस रहना पड़ता है और अटेंशन के साथ रहना पड़ता है। और आ, जब भी हम ट्रैवल करें, जब भी हम काम के लिए जाते हैं, हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। फर्स्टली इज़ कि हम जो है, जो भी हम travelling करते हैं, चाहे आप गाड़ी के थ्रू करते हैं या आप किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट के थ्रू करते हैं, आपको चाहिए कि आप अपना टाइम मैनेज करके चले सो that जब आप जितना आप अर्ली निकलेंगे उतना आप टाइम पे काम पे भी पहुँच सकेंगे और जो है वापस भी जो है आप टाइम से ही निकल पाएँगे। और आ, इस टाइम को मैनेज करने के लिए हमें चाहिए कि हम मोस्ट कन्वीनियंट रूट्स जो है उनको उन उनके थ्रू ट्रैवल करें जहाँ से कोई भीड़ भाड़ ना हो हसल फ्री एरियाज़ हो ट्रैफिक जैम्स ना हो ऐसे रोड से हम जो है अपना अपनी travelling करें ताकि हम जो है इन जैम्स वगैरह से जो है टाइम को भी मैनेज करें और इन जो भी ये बैड रोड्स है या ट्रैफिक जैम वाले रोड्स हैं इनसे भी बच सके। और इसके अलावा जब भी हम ट्रैवल करते हैं किसी भी workplace में हमें चाहिए कि हम जो है सारी चीज़ें अपने साथ रखें, जो भी हमारी काम की चीज़ें हैं उनको हम साथ रखें, हमारी फ़ाइल्स जो है या जो भी डॉक्यूमेंट्स हमें कैरी करने हैं उनको हम साथ रखें अपने। और हमारा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हम प्रॉपरली ड्रेस्ड हो, ये भी इम्पोर्टेंट है। इसके बाद एक और क्वेश्चन है यहाँ पे जिसको हमें डिस्कस करना है that is describe the precautions adopted for power tools and equipments. कल भी मैंने टूल्स एंड इक्विपमेंट्स का आपको एक टॉपिक जो है शेयर किया था आपके साथ ग्रुप्स ग्रुप में, तो उसी टॉपिक को हम ये और थोड़ा डिस्कस करेंगे। देखिए क्या क्या प्रिकॉशंस लेनी है हमें जब भी हम कोई पावर टूल या इक्विपमेंट, कोई इलेक्ट्रॉनिक टूल या इक्विपमेंट हम यूज़ करते हैं स्टोर में, उस टाइम पे हमें क्या क्या प्रोटेक्शंस की प्रोटेक्शन लेने की ज़रूरत है, क्या क्या प्रिकॉशंस को अडॉप्ट करना है। देखिए फर्स्ट इज़ अगर आप कोई इलेक्ट्रॉनिक टूल यूज़ करें, सपोज़ आप कोई टूल आप कहीं पे वेल्डिंग कर रहे हैं तो वेल्डिंग में आपको चाहिए कि आप हमेशा अपनी आँखों की प्रोटेक्शन रखें, आई प्रोटेक्शन इज़ इम्पोर्टेंट. तो आ, क्योंकि उसमें जो है काफ़ी फास्ट लाइट्स आती है, उससे आपकी आँखों को प्रॉब्लम हो सकती है, तो इसलिए जो है आप हमेशा ग्लासेस लगा के ही ऐसे टूल्स का यूज़ करें। सेकेंड इज़ जो भी आपका फ्लोर है जहाँ पे भी ये पावर टूल्स ऑपरेट होते हैं, आपको ध्यान रखना है कि वो जो फ्लोर है वो ड्राई और क्लीन होना चाहिए ताकि कोई स्लिप ना हो जब भी आप ऐसे टूल्स का यूज़ करके कोई काम कर रहे हैं। थर्ड पार्ट इज़ आप जो भी टूल्स या इक्विपमेंट्स यूज़ कर रहे हैं, उनमें जो भी वायर्स है वो प्रॉपरली लगी होनी चाहिए, प्लग्ड वो प्रॉपर प्लग्स लगे होने चाहिए ताकि कहीं पे कोई इंजरी का ख़तरा ना हो या कोई रिस्क का ख़तरा ना हो। इसके अलावा जो भी इलेक्ट्रॉनिक टूल्स और इक्विपमेंट्स है, ध्यान रखना है आपको कि वो वेट कंडीशन में ना हो, सो दैट आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा आपको ध्यान ये भी रखना है कि आ, आ, अगर आप किसी टूल से काम कर रहे हैं, आपको चाहिए कि कोई एक्स अगर वो टूल डैमेज्ड होने का ख़तरा है उसको, आपको चाहिए कि आपके पास एक एक्स्ट्रा टूल होना चाहिए ताकि आपका काम ना रुके। तो एक्स्ट्रा टूल इज़ इम्पोर्टेंट. इसके बाद आपको जो भी टूल्स या इक्विपमेंट्स है उनको आप रेगुलरली चेक करें रेगुलर बेसिस पे किसी भी डैमेज से बचने के लिए। और अगर इनमें कोई डैमेज है या आ, कुछ प्रॉब्लम है, रिपेयरमेंट करने की ज़रूरत है, तो उसकी रिपोर्ट आप अपने सुपरवाइज़र को करें। और इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है, पॉइंटेड जो शार्प पॉइंटेड टूल्स है उनको आप अपने पॉकेट्स में कैरी ना करें, क्योंकि उनसे जो है जो भी शार्प पॉइंटेड टूल्स होंगे उनसे आपको प्रॉब्लम होती है। और हमेशा आप अवेयर रहे कि जो भी बच्चे आपके इर्द गिर्द हो वो इन टूल्स या इक्विपमेंट्स के साथ ना छेड़े और उनको यूज़ ना करे। आ, उनको बच्चों को चाहिए कि उन आपको चाहिए उनको बच्चों को इन टूल इलेक्ट्रॉनिक टूल्स या इक्विपमेंट से आप दूर रखें ताकि उनको इंजरी ना हो। तो इस तरीके से जो है हम ये प्रिकॉशंस अडॉप्ट करके करते हैं पावर टूल्स एंड इक्विपमेंट्स का। आई होप ये दोनों क्वेश्चंस जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए आपको प्रॉपरली समझ आए होंगे। आ, इसमें कोई कन्फ्यूजन होगा, क्वेरी होगी, वो प्लीज़ मुझे कमेंट्स के थ्रू या वॉइस मैसेज के थ्रू आप बता सकते हैं। Thank you very much, love bless you all.